140 करोड़ का पॉपुलेशन को ठहरा दूं, मान लूं, तो आज अगर 50 लाख चालीस हज़ार डॉक्टर और इंडिया में डाल दिए जाएं तो हमारा स्टैंडर्ड यूरोप के स्टैंडर्ड के बराबर हो जाएगा। सो हेलो बच्चों और पेरेंट्स, ये वीडियो मैं लेके आया हूँ जो ये बताएगा कि आने वाले सालों में डॉक्टर की जो ज़रूरत है इंडिया में वो कितनी और पड़ने वाली है। क्या इतने सारे MedicalCollege खुलने से जो गवर्नमेंट अनाउंस कर रही है, लगभग लगभग पिछले थोड़े सालों में डबल हो गया स्ट्रेंथ, पीजी की सीट बढ़ रही हैं, तो कुछ कुछ ऐसी खबरें आती हैं कि डॉक्टर का भी वही हाल होगा इंडिया में जो इंजीनियर का हुआ है कि नो आई आई टी एम्स को छोड़ दिया जाए, कुछ एन आई टी या कुछ टॉप कॉलेज को छोड़ दिया जाए तो सबके पास जॉब नहीं है, या जॉब तो है but as per the standard उतनी सैलरी नहीं है। तो एक बड़ा सा क्वेश्चन मार्क कुछ कुछ लोगों पे हो रहा है कि यार इतने सारे सीट्स बढ़ रही हैं, डॉक्टर लोग ज़्यादा बन रहे हैं, प्राइवेट कॉलेजेस खुल रही हैं और गवर्नमेंट हर डिस्ट्रिक्ट में कोशिश कर रही है कि MedicalCollege खुल जाए। यूपी में देख रहे हो आप, इस साल भी थर्टीन कॉलेजेस आने के पूरे चांस हैं। उत्तराखंड में दो तीन कॉलेज बन रहा है, एटलीस्ट एक दो एक तो आ ही जाएगा इस साल। और ऐसे ही मोरलेस सभी स्टेट में सिचुएशन है। तो मैंने इस पर रिसर्च किया, तो आज मैं डेटा देने वाला हूँ, कुछ अपने एक्सपीरियंस के बेस, कुछ अपने जानने वालों से पूछ के, कुछ थोड़ा बहुत इंटरनेट से। और इंटरनेट में मैंने ये देखा कि यूरोप और अमेरिका में पर थाउजेंड पॉपुलेशन पे कितने डॉक्टर हैं, इंडिया में पर थाउजेंड पॉपुलेशन पे कितने डॉक्टर हैं। अगर अगले पाँच साल में हमें अमेरिका को अचीव करना हो, उतना ही उतने डॉक्टर चाहिए जितना अमेरिका में पर थाउजेंड पॉपुलेशन में है, तो इंडिया में हर साल कितनी सीटें होनी चाहिए, क्या हम अचीव कर पाएंगे, अगले कितने सालों में हम यूएस और ये यूरोप जैसे कंट्रीज़ को अचीव कर पाएंगे। तो ये सब सवालों का जवाब मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। अपना व्यू भी रखूँगा, कहीं से कोई भी व्यू मेरा कोई ज़रूरी नहीं हो सत्य हो। डेटा जो मैं लेके आया हो सकता है वो भी गलत हो, तो मैं ये डिस्क्लेमर है मेरा, मैं इस पर लीगल कोई नहीं कर रहा हूँ। लेकिन हाँ, मैंने कुछ डेटा चैट जीपीटी से लिया है जिसके पास 2022 तक का डेटा है, कुछ मैं सीधे इंटरनेट से ढूंढा हूँ, कुछ इधर उधर ब्लॉग से निकाला हूँ। तो ये रिसर्च लेके आ रहा हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरा रिक्वेस्ट होगा, चैनल को सब्सक्राइब करके ही आगे बढ़िएगा, आपका ही चैनल है, और पॉसिबल हो तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा इधर उधर अपने सोशल मीडिया पे। चलिए डिस्कस करते हैं। आ, कई लोग कहते हैं कि इंडिया में जो डॉक्टर हैं, आ, कई कई लोग मतलब कई लोग मेरे को लेख में दिखे कि इंडिया में भी वही हाल होने वाला जो इंजीनियर का होने वाला है, इतने सारे निकल रहे हैं, बीस तीस हज़ार सैलरी पे डॉक्टर जॉब करेंगे। ये फैक्ट एकदम गलत है। कुछ कुछ एक्सेप्शनल केसेस में ऐसा हो सकता है जहाँ पे बच्चों ने ऑफ़र एक्सेप्ट किया हो, बट मोस्टली जो स्टूडेंट हैं MBBS करने के बाद उनको हाथों हाथ नौकरी मिल रही है अभी भी, और वो जो नौकरी उनको हाथों हाथ मिल रही है वो भी फिफ्टी थाउजेंड से लेकर नाइन्टी थाउजेंड के बीच में मिल रही है। It all depends कि कहाँ पे वो चूज़ करते हैं। यानी हर बच्चे को अभी भी तुरंत नौकरी है, किसी को अगल बगल, किसी को थोड़ा दूर, लेकिन हाँ कोई भी जॉबलेस नहीं है आज की डेट में जो MBBS कर रहा है। Normally on an average sixty to seventy thousand की जॉब आप तुरंत ले सकते हो MBBS करने के बाद, अगर if you are ready to move anywhere जहाँ भी वैकेंसी है तो। तो पहली बात इसको डिस्कार्ड कर दीजिए कि जो डॉक्टर की अधिकता अभी बिल्कुल अधिकता नहीं है, जबकि एक लाख तेरह हज़ार डॉक्टर हर साल मतलब सीट्स हो गई हैं। पाँच साल बाद एक लाख तेरह हज़ार डॉक्टर साढ़े पाँच साल बाद निकलेंगे, फिर अगले साल कोई सीटें और बढ़ेंगी और निकलेंगे। अब आ जाते हैं कि डॉक्टर्स का रेशियो क्या है इंडिया में और बाहर क्या रेशियो है। इंडिया की पॉपुलेशन मैं मान के चल रहा हूँ एक सौ चालीस करोड़, वन पॉइंट फोर बिलियन है, एक सौ चालीस करोड़ की पॉपुलेशन है। एक सौ चालीस करोड़ की पॉपुलेशन में इंडिया में पर थाउजेंड पॉपुलेशन पे point eight to point nine doctors हैं, यानी एक हज़ार पे एक डॉक्टर भी नहीं है, दस हज़ार पे नौ डॉक्टर हैं या दस हज़ार पे आठ डॉक्टर हैं। दस हज़ार की पॉपुलेशन पे आठ या नौ डॉक्टर हैं, यानी ये भारी कमी है। क्या होता है, जैसे जैसे हम लोग, हमारे पास पैसे बढ़ते हैं, जैसे जैसे हमारी वेल्थ बढ़ती है, इनकम बढ़ती है, तो हम अपने हेल्थ के लिए ज़्यादा कॉन्शियस हो जाते हैं। याद करो पहले, या बच्चे अगर आप देख रहे हो, अपने पापा से, अपने ग्रैंड पेरेंट्स से पूछना, पहले दांतों में प्रॉब्लम आती थी, लोग दांत को उखड़वा देते थे। That was the simple thing, सस्ता था, इंजेक्शन लगाया, सुन्न कर दिया, दांत को उखाड़ दिया, क्योंकि ना तो इतना शौक था, और शौक था तो पैसा नहीं था। That was the easiest way. अब क्या होता, आरसीटी होता, रूट कैनाल ट्रीटमेंट। एक एक दांत में दस दस हज़ार रुपये खर्च करते हैं लोग। कैपिंग होती है, फिर उसमें भी कैपिंग में कई मॉडल हैं। तो अब जैसे जैसे पैसा आया लोग खर्च कर रहे हैं। पहले दांत के डॉक्टर के पास विजिट नहीं करते थे, अब विजिट करते हैं। पहले पेट दर्द हुआ, फीवर आया, केमिस्ट के पास गए, दवाई ले लिया। कहीं अगल बगल कोई बैठा हुआ है झोला छाप डॉक्टर, उनके पास गए, दवाई ले लिए। लेकिन अब लोग प्रोफेशनल डॉक्टर के पास जाते हैं, उनका अपॉइंटमेंट लेते हैं, पैसे पे करते हैं, और फिर वो छोटा भी सर्दी जुकाम बुखार हुआ तब भी दवाई लेके आते हैं। यानी अब लोग खर्चा कर रहे हैं। तो इंडिया में point eight, point nine पर थाउजेंड पॉपुलेशन पे डॉक्टर्स हैं। चलो देख लेते हैं इंडिया में तो इतना है, यूएस में क्या है, यूनाइटेड स्टेट में क्या है। In contrast, the United States, the ratio of doctor per thousand population is higher. According to the data from the Organization of Economic Cooperation and Development, OECD, the United States has around 2.6 to 2.8 doctors per thousand population.
2.8 से लेके 2.8 doctors per thousand population. Similarly Europe, Europe में तो मामला और बढ़िया है यार, अमेरिका से भी बढ़िया है। Similarly in Europe the ratio of doctors per thousand population varies by country but generally trend to higher than in India. For example according to OECD data, Germany and Sweden and Australia में जो रेंज है 4 टू 5 doctors पर थाउजेंड पॉपुलेशन है। इंडिया से लगभग 10 गुना ज़्यादा डॉक्टर पर थाउजेंड पॉपुलेशन पे कहाँ है? You-, uh, Europe में है, स्वीडन में है, उसके बाद ऑस्ट्रिया में है, जर्मनी में है। और अमेरिका में 2.6 से लेके 2.8 है। अब 2.6 से लेके 2.8 भी इंडिया से 3-4 गुना है, 3-4 गुना पर थाउजेंड पॉपुलेशन। अब ये अगर इंडिया अचीव करता है, क्योंकि हर धीरे धीरे हम वेस्ट की तरफ भाग रहे हैं, जैसे जैसे पैसा हो रहा है हम, आ, उनको नकल कर रहे हैं, उनकी चीज़ें ग्लोबलाइजेशन में एकदम अचीव कर रहे हैं। अब मैंने एक क्वेश्चन पूछा, how many doctors needed to produce per year in India in order to achieve American standard, America standard. तो चैट जीपीटी ने पूरा कैलकुलेट करके दिया, to estimate the number of doctor needed to produce per year in India in order to achieve doctor to population ratio similar to the United State. तो उन्होंने पूरा कैलकुलेशन मेरे को करके दिया। इंडिया में 1.4 बिलियन का पॉपुलेशन माना, अभी 2.7 उन्होंने अमेरिका को मान लिया, माइनस पॉइंट नाइन निकाला, पॉइंट नाइन यानी इंडिया का, इंडिया का हायर साइड लिया, अमेरिका का एवरेज ले लिया, 1.8 डॉक्टर पर थाउजेंड पॉपुलेशन, यानी 25,20,000 डॉक्टर्स अभी भी चाहिए। 25,20,000 डॉक्टर अभी भी चाहिए। बार बार सुनिएगा मेरी बातों को। अभी यानी पॉपुलेशन ठहर जाए और आज ही के दिन 25,20,000 डॉक्टर और दे दिए जाएं एग्जिस्टिंग के बाद भी, तो हम अमेरिका को बराबर कर पाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ? अब ये आपको पता है डॉक्टर बनने का प्रोसेस ऐसा नहीं है कि इधर से बच्चे को डाला उधर से मशीन के बाहर डॉक्टर बन के निकल गया। 5.5 साल का प्रोसेस है अगर बच्चा पास होता है तो सारे, तो 25 लाख तो अभी चाहिए। पॉपुलेशन बढ़ेगी, डॉक्टर बढ़ेंगे। अगर इस पॉपुले-, इसको मीट करना हो 5 सालों में और पॉपुलेशन ठहर जाए, जो कि पॉसिबल नहीं है, तो हर साल आपको 5,04,000 एक्स्ट्रा डॉक्टर चाहिए। हर साल पाँच लाख चार चार हज़ार एक्स्ट्रा डॉक्टर, डॉक्टर चाहिए। अब मैं कैलकुलेशन लिख रहा हूँ, if we want European standard then how many doctors needed in India.
ये क्वेश्चन है मेरा। अब यहाँ पे भी चैट जीपीटी डिफरेंस निकाल के बताएगा और मैं आपको बता देता हूँ, उन्होंने 4.5 का स्टैंडर्ड लिया यूरोपियन का, पचास लाख चालीस हज़ार डॉक्टर चाहिए आज की डेट में, आज आज आज। अगर हम यूरोपियन स्टैंडर्ड 4.5 इंडिया 0.9 मान लिया, उनका डिफरेंस आता है 3.6 thousand doctors पर थाउजेंड पॉपुलेशन पे। अगर मैं 140 करोड़ पॉपुलेशन को ठहरा दूं, मान लूं, तो आज अगर पचास लाख चालीस हज़ार डॉक्टर और इंडिया में डाल दिए जाएं तो हमारा स्टैंडर्ड यूरोप के स्टैंडर्ड के बराबर हो जाएगा। और अगर इन्हीं पॉपुलेशन को रोक के पाँच सालों में इतने डॉक्टर फीड करना हो तो दस लाख आठ हज़ार डॉक्टर हर साल चाहिए। लेकिन आपको पता है पहला लॉट भी साढ़े पाँच साल बाद निकलेगा। तो जो ये जो चार्म है, जो क्रेज़ है, वो इतना ज़्यादा है और इसको मीट करने में भी पच्चीस तीस साल चालीस साल लग जाएंगे। अभी हर साल मोदी जी बढ़ाते रहें कॉलेज, बढ़ाते रहें कॉलेज, दस परसेंट बीस परसेंट के रेट में, तो मैं वो कैलकुलेशन नहीं दे रहा हूँ, मैथ्स का वीडियो हो जाएगा। अगला पच्चीस साल भी कम पड़ेगा, यानी एक जनरेशन अच्छा खासा इंजॉय करेगी। तो उसके बाद भी आपको पता है लोगों का वेल्थ बढ़ेगा, पैसा बढ़ेगा, तो डॉक्टर की क्वालिटी और बढ़ेगी, मतलब अर्निंग बढ़ेगी और कम प्रेशर आएगा, कम पेशेंट देखना होगा। तो ये जो प्रोफेशन है वो इतना <laughs> बढ़िया है कि मैं आपको बता भी नहीं सकता। So this is something amazing amazing. ये कैलकुलेशन भी मैं अपने एडिटर साहब से बोलूँगा, शायद स्क्रीन पे दिखा दिया हो, लेकिन याद रखिएगा जो आपने चुना है वो बहुत अमेजिंग है और आप बिंदास होकर तैयारी करिए, कहीं कोई recession नहीं है। यही तो एक फील्ड है जो recession फ्री है, यानी यही एक ऐसा फील्ड है जो recession फ्री है। मस्त होके तैयारी करिए। ऑल द वेरी बेस्ट, इस साल सिलेक्शन लीजिए। Thank you very much, bye bye, take care.